आज बच्चों आठवां पाठ दुर्वा का saste ka chakkar, पहले इसको पढ़ लेते हैं, फिर इसके प्रश्न उत्तर की तरफ चलेंगे। छुट्टी के घंटी की आवाज, आठ दस बच्चे एक दूसरे को धक्का देते, हंसते, चिढ़ाते, बैग लिए भागते हुए चले जाते हैं। बीच बीच में स्टेज के अंदर से फेरी वालों की मजेदार लटके भारी आवाजें सुन, चने, कुरकुरे, चटका खारेदार, यही तरवा तरावाटी, आइसक्रीम, खट्टी गोलियां, ठंडा शरबत, नींबू संतरे का। अजय और नरेंद्र आते हैं। उम्र नौ दस वर्ष। अजय दुबला, नरेंद्र तगड़ा, लगातार चटर मटर की आवाज करता नरेंद्र चूरन खा रहा है। अब इसको हम पढ़ते हैं आगे। नरेंद्र, अरे अजय, तू इस तो इस समय नकल करके रोज लेफ्ट राइट पजामा ढीला टोपी टाइट करता रहता है ना, आज अभी कैसे डंडी मार दी ना बच्चों, कैसा पकड़ा और ड्रामे से भी निकाल दिया क्या टीचर ने? ए अजय, नहीं, आज मम्मी की तबीयत कुछ खराब थी, मैंने टीचर से कहा तो उन्होंने मुझे छुट्टी दे दी। मेरा पार्ट मुझे याद भी था ना, मैंने सोचा मम्मी को, मम्मी तो रोज मुझे चाय नाश्ता कराती है, आज मैं घर जल्दी पहुंचकर उन्हें चाय बनाकर पिलाऊं तो कि, कितनी खुश होगी वह। नरेंद्र बिना सुने, वाह, ले इसी बात पर चूरन खा, बड़ा मजेदार है। लेकिन एक बात बात एक बात बता यार, आखिर तू सारे दिन इतनी पढ़ाई लिखाई, ड्रामा डिबेट की मशक्कत आखिर काहे को करता है? ए मुझे देख, क्या मौज भरी जिंदगी है, सैर सपाटा, खेल तमाशा। इसके साथ ही एक आदमी थोड़े से लॉलीपॉप बेचता हुआ आता है, पचास पैसे में तीन लॉलीपॉप, पचास पैसे में तीन। नरेंद्र चौंक कर, अरे सुना है तूने, पचास पैसे में तीन यानी एक रुपए में छह लॉलीपॉप, मजा आ गया। पर मेरे तो सारे पैसे खत्म हो गए हैं, चूरन चुस्की आइसक्रीम ले ली। सुन, तेरे पास होंगे कुछ पैसे? अजय, एक भी नहीं। नरेंद्र, अरे उधार दे दे, उधार कल पांच पैसे ज्यादा लौटा दूंगा। समझ आ, समझ क्या रखा है, रुक कर सुन, रिक्शे के तो होंगे।
अजय, हाँ है तो, पर रिक्शे के पैसे, पैसों के लॉलीपॉप खरीद लूँ मैं? यह तो चीटिंग होगी। नरेंद्र, अरे बाप रे, तू तो हरिश्चंद्र जी का भी परदादा निकला, मांगे पैसे देने लगा सीख। शुरू कर, शुरू कर दी अपनी महा बोर स्पीच, मत दे मत दे, ठीक मैंने फीस नहीं दी आज, उसने पैसे तो है, है ही। अजय समझाते हुए, देख नरेंद्र, तू हमेशा बिना सोचे समझे काम कर डालता है, मेरी बात मान, इस आदमी से लॉलीपॉप लेना बिल्कुल ठीक नहीं। मुझे लगता है या तो यह कहीं से चुरा कर लाया है या कहीं से नुकसानदेह खराब माल उठा कर लाया है, मेरी मम्मी कहती है। नरेंद्र बात काट कर, अरे फिर तुझे मेरी मम्मी याद आ गई, मेरी बात मानेगा तू? जरा अपने दूसरे कान से भी तो कुछ काम लिया कर। अजय, क्या मतलब? नरेंद्र हंसकर, एक कान से सुनी दूसरे कान से निकाल दी, समझा? अजय, समझा, अब से तेरी बात के लिए ही दूसरा कान काम में लाऊंगा। दोनों जोर से हंसते हुए। नरेंद्र, सचमुच तू जरूरत से ज्यादा सोचता है, इसी से दुबला सिकिया है। तुझे देख हट्टा कट्टा दारा सिंह का पट्ठा रुस्त में ही हंसता है। अरे देख लॉलीपॉप वाला निकल गया तेरी बातों में, अरे वो वो जा रहा है, रुकना भाई। हाँ अजय तू ठहर, मैं अभी लेके आ, आया। और हाँ मैंने अपने रिक्शे के पैसों की तो चूरन चुस्की खा ली, प्लीज अपने साथ ही रिक्शे से लेते चलना मुझे, बस अभी आता हूँ। जाता है। अजय इधर उधर टहलता बेसब्री से इंतजार करता है। अजय, इस नरेंद्र को कभी अकल नहीं आएगी, सब सड़ी गली चीजें खाएगा और वार्षिक परीक्षाओं में बीमार पड़ेगा। आंटी डांटती है तो फट झूठ बोल जाएगा, बेचारी आंटी देख अभी तक नहीं आया। दो तीन बच्चे आते हैं, ये देखो दो तीन बच्चे आते हैं। पहला लड़का, अरे अजय तू तो कब का टीचर से छुट्टी लेकर आया था, यहाँ क्या कर रहा है? अजय, क्या करूं, मुझे खुद इतनी देर हो रही है, नरेंद्र कब का उधर लॉलीपॉप लेने गया, अभी तक नहीं आया, उसे मेरे रिक्शे में जाना है। दूसरा लड़का, कौन नरेंद्र? उसे तो मैंने काफी देर पहले एक आदमी के साथ पीछे वाले आम के बगीचे में जाते देखा था। मैंने पूछा भी तो बोला उसके पास छुट्टे पैसे नहीं, वही लेने जा रहा हूँ। तीसरा लड़का, अरे तू घर जा, नरेंद्र को जानता नहीं, उसके फेर में पड़ा है तो अभी भी शामत आई समझ। आता है तो आ, जा मेरे साथ, तुझे तेरे घर छोड़ दूंगा। अजय सोचते हुए, नहीं सुभाष, मुझे डर है, कहीं वह आदमी कोई बदमाश तो नहीं। तुम लोग जरा आओ ना, देखा जाए कहीं नरेंद्र। पहला, ना बाबा ना, ये जासूसी हमें नहीं करनी, वैसे ही देर हो गई है, मेरी मम्मी मानो मानने वाली नहीं, अपन तो चले, नरेंद्र नरेंद्र की नरेंद्र जाने, जैसा करेगा वैसा भरेगा, हम क्यों अपनी जान खतरे में डालें। दूसरा तीसरे से, चल हम भी जल्दी चले, नरेंद्र के फेर में कहीं हम भी आफत में फंसे तो खैर नहीं। बाय अजय, जाते हैं। अजय थका उदास परेशान होकर इधर उधर टहलता है। कहाँ गया नरेंद्र आखिर? अब बहुत देर हो गई है, रास्ता भी सुनसान हो गया, स्कूल में भी कोई नहीं, किससे पूछूं? अरे यह सरसराहट कैसी आम के बगीचे से ही आ रही है। छुपकर बगीचे की ओर चलता हूँ। आखिर नरेंद्र गया किधर जाता है? नरेंद्र की मम्मी रेखा अजय की मम्मी मिस, मिसेज मेहता के घर आती हैं। मिसेज मेहता, कौन? रेखा जी, नमस्ते, आइए बैठिए। रेखा घबराई आवाज में, नहीं बैठूंगी नहीं बहन, मैं पूछने आई हूँ कि क्या आपका अजय आ गया? मेरा नरेंद्र अभी तक स्कूल से नहीं लौटा। मिसेज मेहता, आया तो अजय भी नहीं, पर उसे सालाना जलसे की प्रैक्टिस में देर हो जाया करती है, लेकिन आज मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है। सुबह अजय कह गया था टीचर से जल्दी छुट्टी मांग लूंगा, शायद टीचर ने छुट्टी नहीं दी और नरेंद्र भी उसके साथ रुक गया हो। रेखा, नहीं बहन, नरेंद्र जरा शरारती है ना, इसी से डर लग रहा है। देखिए एक बजे छुट्टी होती है, ढाई बज रहे हैं। मिसेज मेहता, क्या सचमुच? मुझे तो दवाई खाकर नींद आ गई थी, समय का पता ही नहीं चलता। इतनी देर तो अजय को भी नहीं होनी चाहिए। रेखा रोने के स्वर में, कुछ कीजिए जल्दी मिसेज मेहता, हाय मेरा नरेंद्र। मिसेज मेहता घबराए नहीं रेखा जी, देखिए मेरा बेटा भी है तो है, लेकिन अजय पर तो मुझे पूरा विश्वास है। ठहरिए, रिक्शा लेकर चलने चलते हैं, देर सचमुच काफी हो गई है। रेखा जल्दी से, आप आइए, तब तक मैं रिक्शा बुलाती हूँ। रेखा रिक्शा बुलाने के लिए पीछे की ओर मुड़ती है, तब तक सामने देखकर खुशी से चीख पड़ती है। रेखा, आ गए आ गए बहन, बच्चे देखिए। मिसेज मेहता, सच? अरे हाँ, पर दोनों के साथ ये पुलिस इंस्पेक्टर।
मिसेज मेहता, जी जी हाँ कहिए, ये बच्चे आपको कहाँ मिले? इंस्पेक्टर अजय की ओर संकेत कर, बच्चा आपका है? मिसेज मेहता, जी हाँ। अजय है इसका नाम, क्या किया इसने? इंस्पेक्टर, आज तो इसने वो शाबाशी का काम किया है कि आप सुनेंगी तो गर्व से झूम उठेंगी। मिसेज मेहता, क्या? मैं तो इस पर नाराज हो रही थी कि समय से घर नहीं लौटा। इंस्पेक्टर हंसकर, आज अजय ने अपने इस दोस्त का नाम है जिसका नरेंद्र की जान बचाई और एक बड़े गिरोह के सरदार को पकड़वाया है। मिसेज मेहता, ओ तो कैसे इंस्पेक्टर साहब? इंस्पेक्टर, अब ये सब तो आप खुद अजय से सुनिए। हाँ सुना दो बेटा। अजय, मम्मी आज मैंने टीचर से जल्दी छुट्टी मांग ली कि तुम्हारी तबीयत खराब है, पर बाहर आया तो नरेंद्र मिल गया। फाटक पर एक आदमी पचास पैसे में तीन लॉलीपॉप बेच रहा था। मैंने नरेंद्र को मना किया, पर यह इतने सस्ते लॉलीपॉप सुनकर अपने को रोक ना पाया और चला गया। सांस लेने को रुकता है। रेखा, फिर? अजय, फिर आंटी मैं बहुत देर तक खड़ा रहा, सब तो सुनसान हो गया। तब दूर से मुझे कुछ सरसराहट मालूम हुई। इससे पहले मेरे दोस्त ने बताया था कि नरेंद्र आम के बगीचे की तरफ लॉलीपॉप से छुट्टे लेने पैसे गया है। रेखा, तो फिर तूने क्या किया बेटे? अजय, मैं छुपते छुपते दबे पांव बगीचे में गया और नरेंद्र का बैग पकड़ लिया। देखकर मैं हैरान रह गया। मुझे शक हुआ, तभी देखा तो दूर पर वही आदमी एक बड़ा सा थैला पीठ पर रखे कुछ काली भूरी चेक की चादर ओढ़े चला जा रहा है। मम्मी, मुझे तुम्हारी सुनाई उन बदमाशों की कहानियां याद आ गई तो बच्चों को उठाकर ले जाते हैं। रास्ता सुना था, इसलिए मैं चुपचाप उसके काफी पीछे बिना आवाज किए चलता रहा। मिसेज मेहता, फिर? अजय, चलते चलते मेरे पैर बिल्कुल थक गए। तभी वह आदमी अचानक एक सुनसान पतली सड़क पर मुड़ गया। मेरी समझ में नहीं आया मैं क्या करूं। तभी देखा तो सीधी सड़क पर कुछ दूर पर पुलिस स्टेशन की लाल इमारत दिखाई दी। मैं समझ गया कि तभी यह आदमी सक्रिय सड़क पर मुड़ गया। मेरा शक पक्का हो गया। मैं पूरी तेजी से दौड़ा और इंस्पेक्टर साहब को हाफने हाफने लगता है। इंस्पेक्टर, वाह अजय बेटे वाह, सुना आपने मैसेज मेहता? रेखा, अजय मेरे बेटे, आज तूने ना होता तो नरेंद्र का क्या हाल होता। सिसकी। मिसेज मेहता हंसकर, अरे तो दोस्त होकर इतना भी ना करता रेखा बहन, फिर दोस्ती का क्या मतलब मतलब कि कहा क्या रही? अगर मुसीबत में दोस्त काम के दोस्त के काम ना आए। रेखा, नहीं आज मैं आपके साथ बाजार ले आऊंगी।
अजय को, और इसे उसके मन का शानदार इनाम दूँगी, खरीदूँगी। इंस्पेक्टर, शानदार इनाम तो अजय को प्रधानमंत्री से मिलेगा। सब एक साथ, क्या? इंस्पेक्टर, जी हाँ, हर साल हमारी सरकार देश के बहादुर बच्चों को उनके साहसिक कार्य के लिए पुरस्कार देती है। इस बार अजय का नाम उनमें होगा। अच्छा तो आज्ञा दीजिए। आओ अजय बेटे, एक बार फिर पीठ ठोक दूं तुम्हारी, शाबाशी वाली ठोक दूं। अजय, thank you inspector साहब, पर अभी तो आपकी पहली बार ही ठोकी होगी, हुई है, हुई है, मेरी पीठ दर्द कर रही है। पहले भी उसने शाबाशी दी थी ना, तो अजय वो कह रहा है कि thank you, मेरी पहली बार ही जो आपने शाबाशी दी थी उसी की दर्द अभी तक नहीं गई। मिसेज मेहता प्यार से, चुप, सब हँसते हैं। इसे लिखा है सूर्यबाला ने, इसके लेखक हैं सूर्यबाला। पहला प्रश्न, क्या नरेंद्र के सारे पैसे ख, क्यों खत्म हो गए? उत्तर देंगे, नरेंद्र के पैसे चूरन, चुस्की और आइसक्रीम में लेने में ही खर्च हो गए। ख प्रश्न, अजय ने नरेंद्र को क्या और क्यों समझाया? इसका उत्तर देंगे, देखो अजय ने समझाया कि यह लॉलीपॉप ठीक नहीं है, लॉलीपॉप बेचने वाला या तो इसे चुरा कर लाया है या खराब माल कहीं से उठा कर लाया है, तभी इतने सस्ते में बेच रहा है। क प्रश्न, अजय के अन्य दोस्तों ने नरेंद्र के बारे में क्या कहा और क्यों? इसका उत्तर देंगे, देखो अजय के अन्य दोस्तों ने अजय से कहा कि नरेंद्र के फेर में ना पड़े, वह तो ऐसा ही लड़का है, क्योंकि अक्सर वह क्लास से बाहर रहता है, उसे बाहर के खाने पीने की आदत भी है। प्रश्न नंबर दो, इसका क भाग, अगर नरेंद्र के पास फीस के पैसे ना होते, इसका उत्तर देंगे, अगर नरेंद्र के पास पैसे नहीं होते तो वे लॉलीपॉप लेने के पास नहीं जाता। ठीक है। खा प्रश्न, इसका एक प्रश्न पढ़ेंगे पहले। अगर नरेंद्र अजय की यह बात मान लेता कि इस आदमी से लॉलीपॉप लेना बिल्कुल ठीक नहीं, इसका उत्तर देंगे, अगर नरेंद्र अजय की बात मान लेता तो वह बदमाश उसे उठाकर नहीं ले जाता। ग प्रश्न, अगर अजय तीसरे लड़के की यह बात मान लेता, अरे तू घर जा नरेंद्र, तो जानता नहीं, इसका उत्तर देंगे, अगर अजय तीसरे लड़के की बात मान लेता तो नरेंद्र कभी नहीं मिलता, क्योंकि बदमाश भाग जाता और पकड़ा भी नहीं जाता। ख प्रश्न, अगर नरेंद्र की मुलाकात छुट्टी के बाद अजय से नहीं होती तो इसका उत्तर देंगे, अगर नरेंद्र की मुलाकात छुट्टी के समय अजय से नहीं होती तो अजय को मालूम नहीं होता कि नरेंद्र लॉलीपॉप लॉलीपॉप वाले के पीछे गया है, पता ही नहीं होता उसे।
तीसरा प्रश्न, नरेंद्र जरा शरारती है ना, इसी से डर लग रहा है। इसका ऊपर प्रश्न है, नरेंद्र की माँ रेखा अजय की माँ से ऐसा क्यों कहती है? इसका उत्तर देंगे, नरेंद्र ने ड्रामे में पार्ट भी पार्ट भी नहीं लिया था, फिर भी वह देर से घर पहुंचता था, पैसे खर्च कर देता था, पढ़ाई में भी ध्यान कम देता था, इसीलिए नरेंद्र की माँ को डर लग, लगा रहता था। इसका प्रश्न का ख प्रश्न, नरेंद्र में ऐसा कौन सा गुण होता है जिससे उसकी माँ नहीं डरती और अजय की माँ से यह नहीं कहती कि नरेंद्र जरा शरारती है? घबराइए नहीं रेखा जी, देखिए मेरा बेटा भी तो है, लेकिन अजय पर तो मुझे पूरा विश्वास है। अब इसका उत्तर देंगे, यदि वह समय पर घर पहुंचता, झूठ नहीं बोलता, बेकार खेल कूद में अपना समय नहीं गवाता तो नरेंद्र की माँ नहीं डरती और अजय की माँ से यह नहीं कहती कि नरेंद्र शरारती है। गा प्रश्न देख लेते हैं पहले, अजय की माँ नरेंद्र की माँ से ऐसा क्यों कहती है? इसका उत्तर देंगे, अजय की माँ को अजय पर भरोसा था, वह मेहनती और बहादुर बच्चा था, फिर उसकी तबीयत भी ठीक नहीं थी, इसीलिए अजय की माँ नरेंद्र की माँ से कहा कि वे घबराए नहीं। अगला प्रश्न चौथा, पढ़ने लिखने या अलिखत काम करने के लिए भी अच्छे स्वास्थ्य का होना जरूरी है, इसीलिए लोग सैर सपाटा और खेल तमाशे पर ध्यान देते हैं। तुम बताओ कि का प्रश्न क्या है, तुम या तुम्हारे दोस्त सैर सपाटे के लिए क्या क्या करते हैं? उत्तर देंगे, हम सैर सपाटे के लिए स्कूल की घास पर दौड़ते हैं, शाम को गार्डन भी जाते हैं। अगला प्रश्न ख, तुमने अब तक जिन जिन खेल तमाशों में भाग लिया है या उसे देखा है उसकी सूची बनाओ। तो इसका उत्तर देंगे, फुटबॉल, कैरम, लूडो, क्रिकेट, छोटे नाटक, साइकिलिंग, नाच गाने आदि। अगला प्रश्न पांचवा, मैंने सोचा मम्मी तो रोज मुझे चाय नाश्ता कराती है, आज मैं घर जी जल्दी पहुंचकर उसे चाय बनाकर पिलाऊं। ऊपर के वाक्य को पढ़ो और बताओ कि क्या तुम चाय बनाना जानते हो और क्या क्या बनाना जानते हो। इसका उत्तर देंगे, हाँ मैं चाय बनाना जानता हूँ, मैगी भी बना सकता हूँ। अगला प्रश्न ख, अगर तुम अपने खाने पीने की कोई भी चीज बनाना नहीं जानते तो तुम्हें जो चीज सबसे अधिक पसंद हो उसे बनाना सीखो और उसे विधि को भी लिख के बताओ।
उत्तर देंगे, मुझे मैगी बहुत पसंद है। उसे बनाने के लिए पानी उबालने के लिए रखें। जब पानी उबल जाए तो उस पैकेट में से मैगी मसाला डालें, फिर मैगी डालें, दो मिनट तक उबालें, उबल जाने पर उतार दें और फिर गरम-गरम परोसें। और बच्चों, आपको जो भी चीज़ आती है उसकी विधि लिखो अपनी नोटबुक में। सातवां प्रश्न, नीचे कुछ वाक्य दिए गए हैं, उनके उपयुक्त मुहावरे भरने से वह पूरा हो सकता है। उन्हें पूरा करने के लिए मुहावरे भी दिए गए हैं, तुम सही मुहावरे से वाक्य पूरा करो। जैसे ये दिया गया, आग बबूला होना, सक पकाना, दबे पाँव, शामत आना और पीठ ठोकना, इनको हमने फिलअप करने हैं। जैसे चोर डैश घर में घुस गया, ठीक है, तो इसमें लिखेंगे चोर दबे पाँव, दबे पाँव भरना है, ऊपर लिया हुआ है ना, ऊपर ऑप्शन दिए हुए हैं, दबे पाँव घर पर घुस गया। ख, देर से आने पर मम्मी डैश गई, आग बबूला हो गई। इसमें भरेंगे, देखो, देर से आने पर मम्मी आग बबूला हो गई। ग है सरसराहट की आवाज सुनकर सुनकर अजय सकपकाया, यहाँ पे फिलअप करना है, सकपकाया। उधम मचाने पर बच्चों की शामत आ गई। नरेंद्र जी जान बचाने पर उसकी माँ ने अजय की पीठ ठोकी। इस तरीके से ये कंप्लीट हुआ। छठा, नीचे तलिका दी है, पता करो कि खाने की उन चीजों में से कौन सा पौष्टिक तत्व है, उसे तलिका पे लिखो, ठीक है। नीचे दिया गया इसे हमने फिलअप करना है। क्रम दिए गए हैं, ये देखो यहाँ पे तलिका बनाने का तरीका ऐसे होता है, या क्रम संख्या लिखिए, खाने की चीजें लिखिए या पौष्टिक तत्व लिखिए। पालक में क्या होता है, गाजर में क्या होता है, दूध में, संतरा में, दालें में। तो हम फिलअप करेंगे, पालक में आयरन, गाजर में आयरन व विटामिन सी, दूध में प्रोटीन व विटामिन सी, संतरा में विटामिन सी और दालों में प्रोटीन होता है। अब नीचे देखो, तुम्हारे स्कूल में जो गतिविधि कराई जाती है और इस तरीका में से उनके सामने टिक या गलत का निशान लगाओ। तो हमने क्रमशः बनाना है, नाटक के आगे टिक लगाना है, खेलकूद के आगे भी हमें टिक लगाना है, संगीत के आगे भी, नृत्य के और चित्रकला के आगे भी टिक लगाना है। धन्यवाद बच्चों, आज आशा है आपको ये लेसन अच्छे से समझ आ गया होगा, इसके प्रश्न उत्तर समझ आ गए होंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें।